तो बच्चों, मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूँ, ये कम से कम छः नंबर में टॉपिक आता है, रस, छंद, अलंकार। तो बच्चों, सबसे पहले हम समझेंगे रस। रस आपको बच्चों दो याद करने हैं और दो में से दो ज़रूर आएँगे, दो में से तुमको क्या करना है बच्चों, एक करना होता है पेपर में, ठीक है बच्चों। सबसे पहले बच्चों आपको अच्छे से वहाँ पर राइटिंग मतलब तुम्हारी साफ होनी चाहिए, तभी बच्चों वहाँ पर एग्जाम एग्जामिनर पर तुम्हारी राइटिंग का इंप्रेशन पड़ेगा और वो तुम्हारी कॉपी को अच्छे से चेक करेगा बच्चों। तो सबसे पहले बच्चों देखो, मैं समझा रहा हूँ आपको हास्य रस। हास्य रस की परिभाषा, इसका स्थायी भाव हास है। जब किसी व्यक्ति की वेशभूषा, वाणी, चेष्टा आदि को देखकर हँसी आ जाए, किसी की हम जैसे वेशभूषा, वासवाणी, चेष्टा को देख रहे हैं और हमें हँसी आ जाए, तो वहाँ कौन सा रस उत्पन्न होता है दोस्तों? हास्य रस, ठीक है बच्चों। इसका उदाहरण क्या हो जाएगा? हाथी जैसा देह, मतलब हाथी जैसा शरीर, घोड़े जैसी चाल, घोड़े की तरह दौड़ रहा है, तरबूजे सी खोपड़ी, तरबूज जैसी उसकी क्या बच्चों खोपड़ी है, खरबूजे जैसे गाल। तो बच्चों यहाँ पर क्या हो रही है, इस इस तो इस, इस वर्ड को पढ़ने, इन वर्डों को पढ़ने में बच्चों हम क्या क्या आ रही है, हँसी आ रही है। तो वहाँ पर कौन सा रस उत्पन्न हो रहा है? हास्य रस, ठीक है बच्चों। ऐसे बच्चों करुण रस, करुण रस की परिभाषा क्या होगी बच्चों? जब हमारी मनचाही वस्तु हमारे से दूर हो जाती है तो वहाँ हृदय शोक से भर जाता है। भाई कोई भी चीज़ है जिससे तुम रिलेटेड प्यार करो या कोई भी तुम्हारी ऐसी मनचाही चीज़ घर वाले हैं जो तुम्हारे से दूर हो रहे हैं, तुम्हारे हमारे हृदय में क्या बच्चों शोक सा हो जाता है, तो वहाँ कौन सा कौन सा रस उत्पन्न होता है? करुण रस, ठीक है बच्चों। इसका उदाहरण हो जाएगा, मेरे हृदय के हर्ष हा अभिमन्यु अब तू है कहाँ, ठीक है बच्चों। अब बच्चों है अलंकार। सबसे पहले बच्चों हम समझेंगे उपमा अलंकार, यही करने हैं बच्चों। अब जो उनसे मैं आपको समझा रहा हूँ ये वाले, और अगर बच्चों चलो अब बाद में बताऊंगा इसकी परिभाषा क्या होगी, जहां पर उपमे और उपमान में कोई अंतर ना हो, जिससे हम एक दूसरे की तुलना करें उनमें कोई भी अंतर ना हो, ना दिखाई दे, वहां रूपक अलंकार होता है, ठीक है बच्चों। इसका उदाहरण हो जाएगा चरण कमल बंदो हरिराही। ऐसे बच्चों उपमा अलंकार है। उपमा अलंकार परिभाषा, जब किसी व्यक्ति की तुलना किसी अन्य व्यक्ति से की जाए और अनेक गुणधर्म समान हो तो वहाँ उपमा अलंकार होता है। जैसे राधा के चरण गुलाब के समान, मतलब तुलना की जा रही है राधा के चरण से, ठीक, गुलाब के, ठीक है। तो ये बच्चों हो जाएंगे तुम्हारे रस हो गया, अलंकार हो गया। अब आते हैं बच्चों छंद पर। जैसे बच्चों ये छंद है, सबसे पहले बच्चों आपको मैं समझाऊंगा दोहा। दोहा क्या है, थोड़ा एक इजी है परिभाषा। यह अर्ध सममात्रिक छंद है। इसमें बच्चों चार चरण होते हैं। इसके पहले और तीसरे चरण में बच्चों ग्यारह तेरह तेरह मात्राएं होगी तथा दूसरे और चौथे चरण में कितनी होगी बच्चों, ग्यारह ग्यारह मात्राएं होगी। इसका एग्जाम्पल है दोस्तों, रहीमन पानी राखिए बिन पानी सब सुन, पानी गए न उभरे मोती मानिस चुन। ये इसका एग्जाम्पल हो गया बच्चों। ऐसे बच्चों इस छंद में रोला है, यह एक सममात्रिक छंद है। इसके प्रत्येक चरण में चौबीस चौबीस मात्राएं होती है तथा ग्यारह और तेरह मात्राओं पर यति होती है। ठीक है बच्चों, इसका उदाहरण, उठो उठो हे वीर आज तुम निंद्रा त्यागो, करो महासंग्राम नहीं कायर हो भागो। तो ये बच्चों क्या है इसका एग्जाम्पल है। ठीक है बच्चों, लेकिन बच्चों अगर इससे रिलेटेड जैसे मैंने आपको समझा रोला दोहा, ये समझा दियो और बच्चों ये तुमने याद कर लिए और वहां पर क्या आ रहा है जो तुमने याद किया है वो नहीं आया, लेकिन बच्चों वहां पर तुम्हें क्वेश्चन बिल्कुल भी नहीं छोड़ना। अगर कोई भी क्वेश्चन ऐसा है जो तुम्हारे से रिलेटेड नहीं है और तुम्हारे पे ये आवा रोला आ रहा दोहा आ रहा, तो इनमें से एक लिख देना। ठीक है बच्चों, इससे एग्जामर तुम्हें नंबर जरूर दे देगा, लेकिन एग्जाम्पल के सही। ऐसी बच्चों ये है, मैंने आपको ये समझा, हास्य रस समझा, हास्य रस, हास्य रस तुम, हास्य रस तुमने याद कर लिया या करुण रस याद कर लिया और इनमें से कोई सा भी नहीं आया, अदर आ गया और तुम्हारे ये याद है, तो बच्चों तुम्हें लिख देने हैं यही, कभी तुम छोड़ दो वहां पर खाली छोड़ दो, ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना, यही तुम्हें कर देना है। ऐसी बच्चों अलंकार आ गए, अलंकार में रूपक अलंकार, उपमा अलंकार है, तुमने इनमें से कोई एक याद कर लिया, कोई सा भी याद कर लिया और ये इनमें से कोई सा भी नहीं आया और तुम्हारे याद ही है, तो बच्चों तुम्हें यही कर देने हैं। बच्चों अगर तुम्हें एग्जाम में ऐसा लग रहा है कि तुमने याद कुछ और कर रखा और वहाँ पर वो नहीं आ, तो बच्चों जो भी आपके याद है उसे ज़रूर कर देना, बस अच्छे से लिखना, इस पे भी उस पे भी तुम्हें बच्चों नंबर मिल जाएंगे। तो बच्चों इसी प्रकार आप मेरे साथ जुड़े रहे, मैं आपको इसी प्रकार छोटे-छोटे टॉपिकों के नोट्स देता रहूँगा।
रविदास।